जय हिंद दोस्तों, welcome to Vijaypath Defence Education Palampur. आज की हमारी रीजनिंग की नेक्स्ट क्लास रहने वाली है। इम्पोर्टेंट क्लास आप सबके लिए ये रहेगी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑर्डर अरेंजमेंट के बारे में, साथ में जो भी हमारी ऑर्डर अरेंजमेंट से जितनी भी बेसिक पजल निकल कर आती है उसको भी आज हम कवर करेंगे। सो मेनली आज हमारी स्टार्टिंग पजल की क्लास रहेगी, बिल्कुल बेसिक की पजल जो है वो आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जितने भी टाइप आज हमारे ऑर्डर अरेंजमेंट के Chapter के बनेंगे उन सभी टाइप को आज हम वन बाय वन कवर करेंगे। तो कंप्लीट Chapter आज आपके सामने ये रहेगा, तो आपको ये क्लास जो है वो कंप्लीट एक बार देखनी है ताकि जितने भी आपके लॉजिकल रीजनिंग के डाउट हैं वो सारे के सारे आज ऑर्डर अरेंजमेंट Chapter के बिल्कुल क्लियर हो जाएं। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। जो हमारा सबसे पहला टाइप है उसमें आज हम कवर करेंगे जो भी हमारे डिक्शनरी के अकॉर्डिंग बेस्ड क्वेश्चन होते हैं उनको आज हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। जो भी शब्दकोश पर आधारित हमारे वर्ड रहते हैं उनको किस अरेंजमेंट में लिखा लिखा जाता है उनको हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। वैसे ही हमारे टाइप टू और टाइप थ्री के क्वेश्चन रहेंगे, उनको भी हम वन बाय वन यहाँ पर कवर करेंगे। जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है जो कि हमारा डिक्शनरी के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है, इसको हमने अरेंज करके यहाँ पर लिखना है। तो सबसे पहले आपको मैं यहाँ पर मेथड बता देता हूँ। जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन ये रहेगा इसमें मैं आपको मेथड बता देता हूँ, बाकी क्वेश्चन आपको खुद यहाँ पर ट्राई साथ-साथ में करने हैं। आपको यहाँ पर सबसे पहले मैं कुछ ऐसे वर्ड लिख देता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर वर्ड लिखा, मैं यहाँ पर बात करता हूँ, मैंने यहाँ पर दो तीन कुछ ऐसे वर्ड लिखे हैं, जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया सन, सन लिख दिया, उसके बाद मैंने लिख दिया यहाँ पर एस ओ एन सन, उसके बाद मैंने यहाँ पे लिख दिया S O A P soap. यहाँ पर मैंने ऐसे कुछ ये वर्ड यहाँ पर लिखे हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इन वर्ड को डिक्शनरी के अकॉर्डिंग अरेंज करना है कि सबसे पहला नंबर किसका आता है, दूसरा किसका आता है और तीसरा किसका आता है। तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करना होता है, आप सबसे पहले वर्ड को यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सब में एस एस लिखा गया है, मतलब इन तीनों में से ही सबसे पहला नंबर हमारा बनेगा। अगर हमारा फर्स्ट नंबर सब में कॉमन है तो आप उसको कट कर दें। अगला नंबर हम यहाँ पे पढ़ते हैं, यहाँ पे लिखा गया है यू और अगले में लिखा गया है ओ और लास्ट में भी लिखा गया है ओ। इसका मतलब है कि जो हमारा डिक्शनरी है उसमें सबसे पहले ओ आता है, ओ आता है और उसके बाद हमारे पास यू आता है। इसका मतलब ये जो हमारा सन है एस यू एन, ये हमारा सबसे लास्ट आएगा, ये हमारा थर्ड नंबर पर बनेगा। अब एस ओ एन की बात करते हैं, ओ और ओ दोनों में कॉमन है तो इनको काट देंगे, फिर जब तक ये कॉमन चलता रहेगा उसको काटते जाएंगे, अगले डिजिट पे चलेंगे। आप यहाँ पे देखेंगे एस ओ दोनों में कॉमन आ गया, अगला हमारा नंबर है ए और यहाँ पर है एन, तो ए और एन में से सबसे पहला नंबर आता है ए का, इसलिए ये हमारे पास पहला नंबर बन जाएगा, एस वन हमारे पास दूसरा बन जाएगा और एस यू एन हमारे पास तीसरा नंबर बन जाएगा। तो ये हमारा यहाँ पर ऑर्डर अरेंजमेंट का एक क्वेश्चन यहाँ पे मैंने आपको करके बता दिया। वैसे ही आपको इस टाइप के क्वेश्चन जो हैं वो डायरेक्ट ऑप्शन के ऊपर भी कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो बेस्ड रहते हैं, जहाँ से आप इजीली उस चीज़ का आंसर बता सकते हैं। जैसे आपके सामने ये फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, क्लोन, क्लाइमेट, कल्टर, क्रिएट और क्लैप्ड। तो सबसे पहला जो इसमें डिजिट है वो सब में सी सी है, तो सी को हम सब में से कैंसिल आउट कर देंगे। तो इसका मतलब है कि इन पांचों में से कोई भी हमारा पहला अक्षर बन सकता है। लेकिन अगर आप ऑप्शन को चेक करें तो सबसे पहला नंबर सब में कौन सा है, पाँच सबसे पहला नंबर है। इसका मतलब कि जो सबसे पहला नंबर आएगा वो हमारा क्लैप्ड ही आएगा डिक्शनरी में। इसका मतलब है कि अगर इन पांचों अक्षर को अगर आपको ढूंढना है तो सबसे पहला नंबर आपको कौन सा मिलेगा डिक्शनरी में, दूसरे नंबर पे कौन सा मिलेगा, तीसरे पे, चौथे पे और फिर पांचवें पे। तो ये हमारा ऑर्डर अरेंजमेंट जो कि डिक्शनरी के अकॉर्डिंग हमारा रहता है, उस वे में आपको ये सॉल्व करना है। तो सबसे पहला अगर मैं बात करूं सी सब में कॉमन है तो नेक्स्ट वर्ड को हम यहाँ पर बनाएंगे। सी के बाद देखेंगे सबसे पहले यहाँ पर है एल, उसके बाद क्लाइमेट में एल है, कल्टर में एल है, यहाँ पर आर है और यहाँ पर एल है। तो एल चार में एल है और एक में हमारा आर है। तो जो हमारा यहाँ पे बाकी चारों में एल है और यहाँ पे फोर्थ नंबर पे हमारे पास आर दिया गया है। तो आपको पता है कि ए से जब हम जेड तक जाते हैं तो सबसे पहला हमारा नंबर एल का आता है, उसके बाद आर का आता है। इसका मतलब ये जो हमारे जितने भी चार नंबर यहाँ पर बन रहे हैं उन चारों में से ही पहले चार डिजिट आएंगे और क्रिएट जो है वो सबसे लास्ट नंबर पर आएगा। इसका मतलब ये जो हमारा फोर्थ नंबर है ये सबसे आखिरी नंबर होगा। आखिरी नंबर की बात करते हैं, सेकंड ऑप्शन में आप देख सकते हैं चार सबसे लास्ट है, थर्ड में चार सबसे लास्ट और पांचवें में लास्ट ऑप्शन में भी चार आपके पास सबसे लास्ट है। आपका ए ऑप्शन जो यहाँ से कट जाता है क्योंकि यहाँ पे जो हमारा लास्ट डिजिट है वो है थ्री, तो ए ऑप्शन तो हमारा आएगा ही नहीं। अब हमारे पास लास्ट के तीन ऑप्शन बच गए हैं।
आगे जो हमारा यहाँ पर फर्स्ट में क्लोन है, सी और एल दोनों कॉमन है, नेक्स्ट में सी एल फिर से कॉमन, फिर से हमारे पास सी एल कॉमन और क्लैप्ड में भी C L common. Next digit पे बात करते हैं तो सी एल तो हमारे फर्स्ट सेकंड थर्ड और फिफ्थ में कॉमन चला है। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट डिजिट होगा यहाँ पर ओ है, यहाँ पर आई है, कल्टर में यू है और क्लैप्ड में ए है। तो यहाँ पे जो हमारा डिजिट सबसे पहला आएगा अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग वो आएगा ए। तो क्लैप्ड जो है वो हमारा सबसे पहला नंबर होगा। इसका मतलब है कि ये जो फिफ्थ नंबर है ये सबसे पहले नंबर पे आएगा। ऑप्शन बी में भी फिफ्थ है, ऑप्शन सी में भी फिफ्थ है और ऑप्शन डी में भी हमारा फिफ्थ है। तो इन तीनों में से कोई ना कोई एक आंसर बनेगा। इसका मतलब है कि जो क्लैप्ड है ये सबसे पहले पोजीशन पर बनेगा। तो हमारा क्लैप्ड यहाँ से कट गया, क्रिएट हमारे कौन से नंबर पे आ गया, क्रिएट हमारे पास फिफ्थ नंबर पर आ गया है। उसके बाद बात करते हैं कल्टर, क्लाइमेट और क्लोन की। तो सी एल हमारा ए यहाँ पे हो गया, उसके बाद यू, आई और ओ, यहाँ पे सबसे पहले आता है आई। ए से जेड तक की बात करेंगे तो आई हमारे पास पहले आता है, इसका मतलब है कि दूसरे नंबर पे हमारे पास क्लाइमेट आएगा। तो सेकंड नंबर पे हमारे पास क्लाइमेट है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर वन और यहाँ पर थ्री। तो डायरेक्ट ऑप्शन थ्री जो है वो यहाँ से हमारे पास बन जाएगा। आई होप आपको ये समझ आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा कुछ इसी टाइप का है। जल्दी से टाइप वन को हम यहाँ पर कवर करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं लास्टेड, लूप, लेक, लिटिड और लिस्टेड। तो सभी में सबसे पहला जो हमारा डिजिट है वो एल है, तो सब में कॉमन है, इसको हम यहाँ से कट कर देंगे। कोई भी हमारा यहाँ पर डिजिट इजीली फर्स्ट पोजीशन पे बन सकता है। उसके बाद एल कॉमन है तो आगे चलेंगे, यहाँ पे है ए, फिर है ओ, फिर उसके बाद है ए, फिर आई और फिर आई। तो आपको पता है ए से जेड तक सबसे पहले ए आएगा, उसके बाद आई आएगा, उसके बाद हमारे पास ओ आएगा। इसका मतलब ये जो हमारा फर्स्ट नंबर है या तो सबसे पहले पे ये आएगा या फिर लेक आएगा जो हमारा थर्ड पोजीशन पे है। उसके बाद ये दोनों कॉमन है, बाकियों को अभी स्किप करेंगे, ये दोनों कॉमन है, इन्हीं को सबसे पहले सॉल्व करेंगे। तो पहले और दूसरे नंबर पे यही दो बनेंगे कोई ना कोई। उसके बाद एल ए यहाँ पर कॉमन है और यहाँ पर भी एल ए जो है वो कॉमन है, तो हम चल जाएंगे थर्ड नंबर पे। यहाँ पे एस है और यहाँ पर है हमारे पास के, तो के और एस में से के सबसे पहले आता है, इसलिए नंबर थ्री जो है वो हमारे सबसे पहली पोजीशन पर रहेगा, सबसे पहली पोजीशन पर रहेगा। उसके बाद लास्टेड जो है ये हमारे पास सेकंड पोजीशन पर रहेगा। दो वर्ड हमारे कंप्लीट हो गए हैं। उसके बाद हमारे पास बचा था लूप, लिटेड और लिस्टेड। इसका फर्स्ट फर्स्ट डिजिट हमने कवर किया था एल एल। उसके बाद यहाँ पर ओ है, फिर आई और आई। इसका मतलब है कि हमारे पास जो पोजीशन है वो सबसे पहले नंबर पे थ्री आएगा, फिर हमारे पास वन आएगा। तो यहाँ पर थ्री वन, फिर यहाँ पर भी थ्री वन, यहाँ पर थ्री वन और यहाँ पर थ्री वन। अभी तक सारे हमारे डिजिट एक्यूरेट चले हैं। उसके बाद बात करते हैं एल आई, जो सबसे लास्ट डिजिट हमारा रहेगा वो आएगा लूप, क्योंकि आपको पता है एल ए जो फर्स्ट और थर्ड में है ये हमारे कंप्लीट हो गया। उसके बाद एल आई फोर्थ और फिफ्थ में आई आई है, तो इन्हीं में से हमारा कोई ना कोई एक अक्षर बनेगा। लूप जो है वो सबसे लास्ट नंबर पे बनेगा, तो इसका मतलब ये जो सेकंड नंबर है ये सबसे लास्ट है। यहाँ पर टू है और यहाँ पर टू है, इसका मतलब ऑप्शन बी और सी हमारे यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएंगे। हमारे पास सिर्फ दो ऑप्शन बचेंगे, एक है ऑप्शन ए और एक है हमारे पास ऑप्शन डी। अब एल आई एल आई यहाँ पे दोनों में कॉमन है, तो हमारे पास यहाँ पे नेक्स्ट डिजिट है टी और एस। आप सभी को यहाँ पे पता होना चाहिए कि सबसे पहले नंबर पे हमारा एस आता है या फिर टी आता है। तो सबसे पहले एस आता है, उसके बाद टी आता है। तो फर्स्ट सेकंड, ये हमारी थर्ड पोजीशन, ये हमारी फिफ्थ पोजीशन। जो हमारे पास पांचवा वर्ड है ये तीसरे नंबर पे आएगा। तो ये जो पांचवा है आप देख सकते हैं एक दो और तीन, तीसरे नंबर पे आ गया, तो ऑप्शन ए हमारा इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं फर्स्ट फ्राउन, फिस्ट, फास्ट और फ्लोर। इसका आंसर आपको बताना है। तो सबसे पहले फर्स्ट डिजिट सब में सेम है, एफ एफ एफ, इसको हम यहाँ पर काट देंगे। उसके बाद नेक्स्ट डिजिट पे चलते हैं, आई आर आई ए और एल। तो आपको पता है सबसे पहले अल्फ़ाबेट में ए आएगा, तो फोर्थ नंबर हमारे पास सबसे पहले आएगा। तो फोर्थ या तो ऑप्शन बी है या फिर ऑप्शन सी है, इसी में से कोई एक आंसर हमारे पास बनेगा। उसके बाद एफ ए हमारा कंप्लीट हो गया, तो उसके बाद एफ, आई, एफ आई हमारे पास बनेगा, तो एफ आई यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी एफ आई है। उसके बाद है यहाँ पर, अ, एस और यहाँ पर है आर, तो एस सबसे पहले आएगा, तो तीसरे नंबर पे हमारा तीसरा डिजिट आएगा, तो तीसरे नंबर पे तीसरा डिजिट है, इसलिए ऑप्शन सी हमारा इसका एक्यूरेट आंसर रहेगा। नेक्स्ट फिर से हमारे पास कुछ ऐसे ही वर्ड दिए गए हैं, इसमें है हींग, होमली, हैंगर, हेस्टन और हाउल। तो यहाँ पे सबसे पहला डिजिट एच, सब में एच एच है, तो ये तो कोई भी हमारा फर्स्ट नंबर बन सकता है। उसके बाद ये थर्ड और फोर्थ ए ए वाले हैं, इसका मतलब या तो स्टार्टिंग थर्ड से होगी या तो फोर्थ से होगी। अगर आप ऑप्शन को चेक करें, थर्ड थर्ड और यहाँ पर भी थर्ड। तो ये तो ऑप्शन बी हमारा डायरेक्ट कट जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग जो है वो थर्ड से, मतलब ये जो थर्ड है हमारे पास हैंगर, ये सबसे पहली पोजीशन पर बनेगा, या तो ऑप्शन ए या बी या फिर डी। ये हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद एच ए जो फोर्थ है हमारे पास, इसकी सेकंड पोजीशन बनेगी, तो यहाँ पर थ्री फोर और थ्री फोर, ये कंप्लीट ऑप्शन डी यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा। उसके बाद three four one three four one, आपको पता चल रहा है डायरेक्ट कि जो वन वन है दोनों में कॉमन है, इसलिए हिंग हिंग जो है ये हमारी थर्ड पोजीशन ही बनेगी। अब मेनली जो प्रॉब्लम है वो है ऑप्शन ए और सी में से कि फोर्थ पोजीशन पे फिफ्थ आएगा या फिर सेकंड आएगा। तो आप चेक कर सकते हैं एच ओ एच ओ, ये दोनों को हमने कैंसिल कर दिया। उसके बाद अगले अक्षर पे चलेंगे, यहाँ पे एम है और यहाँ पे डब्ल्यू, तो सबसे पहले एम आता है इसलिए सेकंड पोजीशन पहले आएगी, इसलिए ऑप्शन सी हमारे पास बिल्कुल सही आंसर इसका रहेगा। जल्दी से आपको नेक्स्ट क्वेश्चन भी सॉल्व करना है जो आपके सामने यहाँ पर दिए गए हैं पांच ऑप्शन, पांच वर्ड आपके सामने दिए गए हैं, मोबाइल, मैंडेट, मेंडेनिन, मंकी और मास्टर। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं एम एम तो सब में कॉमन है, इसको हम काट देंगे यहीं से। एम एम तो कॉमन है, इसको हमने यहीं से काट दिया, एम को मैंने यहीं से काट दिया। उसके बाद ए, यहाँ पर भी ए और यहाँ पर भी इन्हीं में से सेकंड, थर्ड और फिफ्थ में से सही सबसे पहला नंबर बनेगा। आप ऑप्शन को चेक कर सकते हैं, सब में ऑप्शन में जो है वो तीसरा नंबर सबसे पहला है, इसलिए मेंडेनिन जो है वो हमारे पास सबसे पहली पोजीशन पर बनेगा। ये तो मैंने यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद एम ए यहाँ से आप कैंसिल करें, यहाँ से एम ए कैंसिल करें, यहाँ से एम ए कैंसिल करें। नेक्स्ट एन है तो एन सबसे पहले आता है, यहाँ पर एन है, ये एन डी, यहाँ पर भी एन डी, उसके बाद ए और ए, ये दोनों यहाँ पर कॉमन चले, उसके बाद एन आता है, उसके बाद टी आता है, इसलिए ये इसकी सेकंड पोजीशन बन जाएगी। मास्टर जो है वो थर्ड पोजीशन बन जाएगी। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे बन गई फर्स्ट पोजीशन पे थ्री, फिर टू और फिर फाइव, थ्री टू फाइव, फिर ये थ्री वन टू है, ये तो नहीं होगा, थ्री टू फाइव ये भी नहीं है, ये भी थ्री टू फाइव नहीं है, तो ऑप्शन ए जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास ड्रिंक, ड्रिंकिंग, ड्राइव, डिक्शनरी और ड्रैकुला। तो पांच वर्ड यहाँ पे दिए गए हैं, डी सब में कॉमन है, इसको हम काट देंगे। उसके बाद आर है, आर यहाँ पर भी आर है और यहाँ पर आई है, इसका मतलब फोर्थ नंबर जो है आई सबसे पहले आता है, आर बाद में आता है, इसलिए फोर्थ नंबर की पोजीशन सबसे पहली रहेगी। तो सारे ऑप्शन में फोर्थ जो है वो सबसे पहले नंबर पर बना है। उसके बाद आर की बात करते हैं तो डी आर कॉमन है, यहाँ पर भी डी आर कॉमन, फिर डी आर कॉमन और डी आर कॉमन। आर के बाद फर्स्ट अक्षर कौन सा आएगा आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों में आई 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 है और जो फिफ्थ है वहाँ पे है ए, तो ए सबसे पहले आता है। इसका मतलब है कि जो फिफ्थ पोजीशन पे है ये हमारी सेकंड पोजीशन पर यहाँ पे फिट होगा। तो फोर और फाइव, फोर फाइव, ये तो फोर वन है, ये कट जाएगा, ये फोर टू कट जाएगा, ये फोर फाइव। तो ऑप्शन ए और डी अभी तक हमारे पास यहाँ पे बने हैं। उसके बाद D R I, D R I first में भी है, काट देंगे। डी आर आई फर्स्ट में है, सेकंड में है, काट देंगे। डी आर आई थर्ड में है, इसको भी काट देंगे। कॉमन चलिए। उसके बाद एन, एन और वी, तो एन एन सबसे पहले आता है, एन यहाँ से भी कट जाएगा, यहाँ से भी कट जाएगा। इसका मतलब ये जो थर्ड नंबर पे है ये सबसे लास्ट में रहेगा, थर्ड नंबर सबसे लास्ट में रहेगा। यहाँ पे भी थर्ड लास्ट में है, यहाँ पर भी थर्ड लास्ट में, अभी तक हमें पता नहीं चला। उसके बाद डी आर आई एन यहाँ से कैंसिल, यहाँ से भी D R I N cancel. उसके बाद के और के, के तक ये कॉमन चला है, आगे यहाँ पे कोई वर्ड नहीं है, इसलिए ड्रिंक सबसे पहले आएगा, मतलब इसकी फोर्थ पोजीशन रहेगी और इसकी फिफ्थ पोजीशन रहेगी। तो फोर्थ पोजीशन पे हमारे पास नंबर वन आएगा, तो नंबर वन फोर्थ पोजीशन पे यहाँ पे है, इसलिए ऑप्शन यहाँ पर जो ऑप्शन सॉरी नंबर यहाँ पे ऑप्शन डी नहीं आएगी, ऑप्शन डी नहीं है क्योंकि फर्स्ट सेकंड और थर्ड पोजीशन जो है यहाँ पे ये थर्ड पोजीशन पे है और ये फोर्थ पोजीशन पे है और ड्राइव जो है वो फिफ्थ पोजीशन पे है, इसलिए ये जो फर्स्ट नंबर है ये तीसरे नंबर पर आएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है जिसमें आपको पांच वर्ड फिर से दिए गए हैं, पिंड, प्रोवोक, पेस्चर, पेल और पाउंड, ये आपके यहाँ पर दिए गए हैं। पाउंड, पांच ऐसे वर्ड मेनली दिए गए हैं। सबसे पहला जो आपका डिजिट है पी, वो सब में कॉमन है, पी को हमने हटा दिया यहाँ से। उसके बाद सेकंड अक्षर की बात करते हैं तो यहाँ पर आई है, आर, ए, ए और ओ, तो सबसे पहले आएगा ए, तो इसका मतलब थ्री और फोर में से ही सबसे पहली पोजीशन हमारे पास बनेगी। पी ए कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। आगे है एस और एल, तो एल पहले आता है इसलिए ये पहली पोजीशन पे, ये दूसरी पोजीशन पे, ये हमारे पास सारे के सारे डिजिट कट जाएंगे। उसके बाद पी और आई, आई पहले आता है इसलिए इसकी थर्ड पोजीशन बनेगी। उसके बाद यहाँ पे आर है और यहाँ पे ओ है, तो फिर आता है ओ, ये फोर्थ पोजीशन। उसके बाद लास्ट में प्रोवोक बचेगा और ये आएगी फिफ्थ पोजीशन। तो हमारे पास पोजीशन बनेगी, सबसे पहले आएगा फोर्थ, उसके बाद आएगा हमारे पास थ्री, तो फोर थ्री ये है, फोर थ्री और फोर थ्री, तो फर्स्ट ऑप्शन तो बनेगा नहीं। उसके बाद ये हमारे कैंसिल आउट हो गए। थर्ड पोजीशन पे आएगा वन, थर्ड पे आएगा वन, तो थर्ड पे ये वन है, यहाँ पे टू है, ये कट जाएगा, ये फाइव है, ये कट जाएगा। तो ऑप्शन बी हमारा इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो सारे के सारे क्वेश्चन आपको जो है वो इसी वे में यहाँ पे करने हैं। जितने भी क्वेश्चन आपके यहाँ पर बनते हैं सभी क्वेश्चन जो हैं वो आपको इसी वे में यहाँ पर करने हैं। आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका कुछ इसी टाइप का है, जिसमें आपको पांच वर्ड यहाँ पर दिए गए हैं। सबसे पहले वर्ड की बात करें, पी है, ये कैंसिल हो जाएगा क्योंकि सब में पी पी है, कॉमन है, तो ये तो हम कैंसिल करेंगे। नेक्स्ट वर्ड को देखेंगे, सबसे पहले आएगा ए, उसके बाद यहाँ पर है ई और यहाँ पर है ई, इसलिए ये जो हमारा पिगर है ये फर्स्ट पोजीशन पे बन जाएगा। उसके बाद ई और ई दोनों कॉमन है तो इनको हटा देंगे यहाँ से। उसके बाद ई के बाद यहाँ पे एस है और यहाँ पर बी है, इसलिए बी वाला बर्ड सेकंड पोजीशन पे बनेगा और पेस्ट वाला बर्ड जो है वो थर्ड पोजीशन पे बनेगा। उसके बाद पी आर और यहाँ पर भी है हमारे पास पी आर, आर के बाद यहाँ पे ओ है, यहाँ पे ए है, तो ए पहले आता है, ये फोर्थ पोजीशन पे बनेगा, ये फिफ्थ पोजीशन पे बनेगा। तो हमारी जो यहाँ पे बात बनेगी, जो फर्स्ट पोजीशन पे है वो सबसे पहले टू, सबसे पहले बन जाएगा टू, सेकंड पोजीशन पे है हमारे पास वन, उसके बाद थर्ड पे है हमारे पास फोर्थ, फिफ्थ पे है थ्री और फोर्थ नंबर पे है, सॉरी यहाँ पे गलत लिख दिया मैंने। सबसे पहले आएगा हमारे पास फर्स्ट पोजीशन पे है टू, सेकंड पोजीशन पे है वन, थर्ड पे हमारे पास रहेगा फोर्थ, फोर्थ पे रहेगा हमारे पास फाइव और लास्ट में रहेगा थ्री। तो two one four five three, two one four five three, option A इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। कुछ इसी टाइप के क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे स्लाइड में डाले गए हैं, आप इसका आंसर ज़रूर करें। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट थ्री जो हमारे अल्फ़ाबेट हैं वो मैच कर रहे हैं, तो आर ई पी इसको कट करेंगे, आर ई पी को कट करेंगे, सब में से आर ई पी को आपको क्या करना है, कैंसल आउट करना है। तो आर ई पी जो है वो आपके सारे के सारे क्या हो जाएंगे, यहाँ से कैंसल आउट हो जाएंगे। आगे जो वर्ड है यू टी यू एल और ओ, ये आपके पास यहाँ पर वर्ड दिए गए हैं। तो यहाँ पे कौन सा आपका वर्ड आएगा वो आपको यहाँ पे बताना है। तो आर ई पी तो सब में कॉमन है, उसके बाद यू टी और एल और ओ, तो सबसे पहले आता है हमारे पास एल, तो इसलिए जो हम फोर्थ नंबर पे जो हमारा अक्षर है वो सबसे पहली पोजीशन पे यहाँ पर बनेगा। उसके बाद ये तो हमारा कैंसिल आउट हो गया सारा, क्योंकि इसकी पोजीशन तो आ गई। उसके बाद बात करते हैं यू पहले आता है या ओ पहले आता है।
तो हमारे पास यहाँ पर ओ सबसे पहले नंबर पे आता है तो सेकंड पोजीशन इसकी बन जाएगी। इसका मतलब फोर और फाइव ये हमारे पास पोजीशन बनेगी, फोर फाइव और फोर फाइव। तो ऑप्शन सी या डी में से ही हमारा आंसर रहेगा। उसके बाद यू आता है, टी सबसे लास्ट में है, इसका मतलब टू जो है, ये जो सेकंड पोजीशन है रेप, रेप्टाइल की, ये सबसे लास्ट पोजीशन रहेगी। आपको ऑप्शन से भी हिंट यहाँ पे मिल जाएगा, तो ऑप्शन सी हमारा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। इसी टाइप के हमारे नेक्स्ट कुछ क्वेश्चन है स्लाइड की फॉर्मेशन में आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। मैं आपको इसके डायरेक्ट यहाँ पे आंसर बता रहा हूँ ताकि आपके जितने भी पीछे क्वेश्चन मैंने अभी आपको करवाए हैं आप उसके अकॉर्डिंग जो है वो इसका आंसर बता सकें। इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन बी। एक बार आप ज़रूर इसको ट्राई करें, तभी आपको यहाँ पे क्वेश्चन का आइडिया लगेगा। अगर आपका क्वेश्चन यहाँ पे गलत होता तो आप एक बार चेक करें, इसका आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर आना चाहिए। नेक्स्ट जो आपके सामने क्वेश्चन दिया गया है, इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन ए। आपको अरेंज करना है तो two one three four five इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहना चाहिए। नेक्स्ट जो आपके सामने क्वेश्चन है, मैं इसको बिल्कुल स्लाइड की फॉर्मेशन में आपको बता रहा हूँ। मैंने आपको ये क्वेश्चन पहले समझा दिए हैं ताकि आगे जितने क्वेश्चन है इस टाइप के आप इसको डायरेक्टली कर सकें। इसका जो आंसर रहेगा स्क्रैप, ये जो आपका क्वेश्चन है स्क्रैप का, इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी। नेक्स्ट फिर से इजी क्वेश्चन है, मैंगो, माइंड, मास्टर, इस टाइप के जो आपका क्वेश्चन है, इसका जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन डी। आप एक बार वीडियो को पॉज करके ज़रूर एक बार देखें, तभी आपको ये क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर समझ में आएगा। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, रिंगर, रिस्टोर, रेंज, रैपिड और रेपेटाइल, इसका जो आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है वो है ऑप्शन ए। जब भी आप इसको अरेंज करके देखेंगे तो three four five two one इसका जो करेक्ट आंसर वो आपके सामने रहने वाला है। नेक्स्ट है वेक्ट, वेप्ट, बिंग्स, विंगर, वोलर और विस्ले, इसका जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा वो है ऑप्शन सी। एक बार चेक करके ज़रूर देखें जो मैंने आपको यहाँ पे आंसर बताए हैं कि आपके उस उसके साथ आपका आंसर मैच हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर आपका आंसर यहाँ पर मैच नहीं होता, इसका मतलब आप वहाँ पे कुछ ना कुछ थोड़ी सी गलती आप कर रहे हैं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है इसका जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा वो है option C one two three four five. मतलब ये जो आपके सामने ये पांच वर्ड लिखे गए हैं ये पहले से ही डिक्शनरी की ही अरेंजिंग फॉर्मेट में दिए गए हैं। तो इस टाइप का भी कई बार आपके लिए क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर बनता है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। आंसर को आप ज़रूर साथ साथ में चेक करते जाएं। मैं यहाँ पे आंसर आपको नहीं बता रहा हूँ, अगर आपको यहाँ पे डाउट है किसी क्वेश्चन में तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपके डाउट को यहाँ पे पूरी तरह से सॉल्व कर दिया जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे रोपड़, रोस्टर, रोस्टेड, रोड और रोलर, आप इसको भी एक बार चेक कर सकते हैं। इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है option number D four three five one two. ये ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। लास्ट क्वेश्चन है इस टाइप का, जहां पे आपको बोला गया है ग्लोब, ग्रुप, ग्लिच, गैप और ग्लेड। तो ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आपका जो सबसे पहला वर्ड है जी, सब में जी है तो ये तो आपका कॉमन रहेगा, आप इसको कैंसिल आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड ये आप देखेंगे एल है, यहाँ पर आर है, यहाँ पर फिर से एल है, फिर ए और फिर एल। तो अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग एल, आर और ए में से जो आपके तीन वर्ड हैं इनमें सबसे पहले कौन सा आता है, तो ए सबसे पहले आता है, इसलिए जो फोर्थ है वो सबसे पहली पोजीशन पर बनेगा। आप सारे ऑप्शन को चेक करें, फोर्थ आपका बिल्कुल पहली पोजीशन पे फिट है, तो फोर्थ हमारे यहाँ पे बन जाएगा फर्स्ट पोजीशन पे। ये हमारा कैंसिल आउट हो गया। उसके बाद गैप तो हमारा कंप्लीट है। उसके बाद हम चेक करते हैं एल को। एल और आर में से आर जो है वो सबसे लास्ट बनेगा, इसलिए ये जो सेकंड वाला है ये सबसे लास्ट पोजीशन पर रहेगा। तो डायरेक्ट आपको हिंट पता यहाँ पे चल रहा है कि ये जो सेकंड पोजीशन है ये कौन से ऑप्शन में सबसे लास्ट नंबर पर रखी गई। आप लास्ट नंबर को एक बार चेक करें तो ऑप्शन डी जो है वहाँ पे सेकंड नंबर जो है वो सबसे लास्ट रखा गया है, इसलिए डायरेक्ट हमें यहाँ से पता चल रहा है कि ऑप्शन डी जो है ये आपका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहने वाला है। आई होप आपको जितने भी ये क्वेश्चन यहाँ पर मैंने बताए हैं वो आपको सारे के सारे यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट हमारा जो टाइप टू यहाँ पे रहने वाला है वो हमारा वर्ड के ऊपर बेस्ड रहेगा, जो कि हमारी इसकी क्रम व्यवस्था होती है, इसकी जो अरेंजमेंट है वर्ड की, आपको उसको असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको रखना होता है।
आपके सामने जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन आपके सामने ये बनेगा। आपको यहाँ पे अरेंजमेंट करना है असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में, मतलब उसका कोई ना कोई एक पैटर्न या फिर आप बोल सकते हैं कि उनका कोई एक प्रॉपर वे बनना चाहिए बताने का, प्रॉपर वे जो है वो उसका बनना चाहिए बताने का। मैं सबसे पहले आपको इसका एक बेसिक सा प्रश्न जो है वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। सबसे पहला जो हमारा ये क्वेश्चन है, इस चीज़ को मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे बोला गया है महाविद्यालय, शिशु, बच्चा, विद्यालय और युवा। तो आपको पता है कि सबसे पहले जो है कोई भी यहाँ पे आपको जो एक पैटर्न बताया गया है, आप इसको देख सकते हैं। सबसे पहले शिशु आएगा, मतलब उसका जन्म है, बिल्कुल छोटा सा बच्चा है वो, ये पहली पोजीशन बनेगी। उसके बाद वो कौन सी पोजीशन में जाएगा, बच्चे की पोजीशन में जाएगा, बच्चा बन जाएगा। उसके बाद क्या बन जाएगा वो, युवा बन, सॉरी बच्चा है। उसके बाद वो बच्चा जो है वो कब कहाँ जाएगा, वो विद्यालय जाएगा। बच्चा जो है वो कहाँ जाएगा, विद्यालय जाएगा। तो तीसरे नंबर पे विद्यालय आ जाएगा। उसके बाद विद्यालय के बाद जैसे उसकी टेंथ प्लस टू हो जाती तो वो युवा अवस्था में आ जाता है। युवा का मतलब होता है एटीन से ज़्यादा, एटीन प्लस जब उसकी एज हो जाती तो उसको युवा अवस्था बोलते हैं। ये फोर्थ नंबर पे आ जाएगा। जब वो युवा का हो जाएगा फिर महाविद्यालय, महाविद्यालय का मतलब होता है कॉलेज, फिर वो कहाँ जाएगा, कॉलेज जाएगा। तो ये इसका एक पैटर्न बनेगा। इसका मतलब सबसे पहले नंबर पे आएगा ये वाला शिशु, उसके बाद आएगा बच्चा। तो आप चेक कर सकते हैं टू और थ्री सबसे पहले आने चाहिए, ये टू फोर है, ये तो नहीं आएगा, टू फोर नहीं आएगा, टू थ्री और टू थ्री, ऑप्शन बी या डी में से एक्यूरेट है। उसके बाद वो विद्यालय जाएगा, हाँ ठीक है, विद्यालय जाएगा। उसके बाद वो युवा अवस्था, मतलब फिफ्थ नंबर आना चाहिए पहले, तो फिफ्थ यहाँ पे है, इसलिए ऑप्शन डी हमारा इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। आपको एक पैटर्न यहाँ पे लगाना है जिसके थ्रू आपका यहाँ पे आंसर जो है वो बन सके। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है इसको आप जल्दी से ट्राई करें। यहाँ पे बोला गया है पेड़, पुस्तक, कागज और जिलत शादी। ये जो आपके सामने यहाँ पे बताया गया है, सबसे पहले आपको पता है कि कोई भी यहाँ पे जो आपको हिंट दिया गया है कागज पुस्तक, मतलब कागज या पुस्तक बनाने की ही बात यहाँ पर बोली गई है। सबसे पहले जो है वो हमारे पास सबसे पहले पेड़ आता है, पेड़ को हम काट देते हैं। सबसे पहले फर्स्ट पोजीशन आएगी हमारे पास, सबसे पहले पेड़ आ जाएगा, उसके बाद उसको काट देते हैं तो उसका क्या बनाया जाता है, कागज बनाया जाता है। कागज जैसे बन जाएगा, ज़्यादा कागजों को मिला के उसकी क्या बन जाएगी, पुस्तक बन जाएगी। और जिलत शादी का मतलब होता है रिसाइकल करना, जब पुस्तक खराब हो जाती तो हम उसको क्या कर देते हैं, रिसाइकल। तो ये हमारा पैटर्न बनेगा वन थ्री Two four, one three two four. तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। नेक्स्ट फिर से हमारा इजी क्वेश्चन है यहाँ पर, आपको हर बार एक पैटर्न यहाँ पे लगाना है। सांध्य, प्रकाश, उष्णा काल, दोपहर जिसको मध्याह्न भी बोलते हैं, और लास्ट में बोला गया है रात्रि। तो ये चीज़ आपको बताया गई है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं उष्णा काल की, उष्णा काल का मतलब होता है मॉर्निंग का समय। आपको हिंदी में इंग्लिश यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि बाइलिंगुअल आपके ये क्वेश्चन नहीं है। जब भी आप ऐप के ऊपर स्टडी नोट्स में जाएंगे तो आपके इसके कुछ क्वेश्चन जो हैं वो आपको इंग्लिश में वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो मॉर्निंग के टाइम को उष्णा काल बोला जाता है, इसलिए सबसे पहली पोजीशन पे आएगा। उसके बाद हमारी होती है दोपहर, तो दोपहर दूसरे नंबर पे। संध्या काल का मतलब होता है इवनिंग का समय, ये तीसरे नंबर पे, और इवनिंग के बाद हो जाती है रात्रि, तो रात्रि आएगी फोर्थ नंबर पे। तो पोजीशन बनेगी two three one four, two three one four. तो टू थ्री वन फोर का कौन सा ऑप्शन है हमारे पास? Option B is the right answer. Next सबसे इजी क्वेश्चन यहाँ पे फिर से बताया गया है। कोई भी एक छोटा बच्चा है, सबसे पहले क्या करता है वो? सबसे पहले वो सुनता है। आपको पता है कि कोई भी छोटा बच्चा स्टार्टिंग से ही लिखना या बोलना नहीं लगता। सबसे पहले जब वो छोटा तो वो धीरे-धीरे सुनता है। सुनने से ही उसके चीज़ें जो हैं उसके दिमाग में आती हैं। धीरे-धीरे वो सुनता है, उसके बाद वो धीरे-धीरे क्या करता है, बोलना लगता है। उसके बाद धीरे-धीरे बोलने लगता है। आप सभी को पता है कि जो एज, अगर एज फैक्टर की बात करूं, तीन या चार साल के बच्चे जो हैं वो सबसे पहले सुनना स्टार्ट करते हैं, उसके बाद कुछ बोलते रहते हैं वो अपनी ही भाषा में, उसके बाद उनका काम है लिखना, उसके बाद वो लिखते रहते हैं, और लिखने के बाद फिर पाँच या छः साल के जब हो जाते हैं तो वो पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो आपका ये पैटर्न बन जाएगा टू फोर थ्री वन। तो टू फोर थ्री वन आपका कौन सा ऑप्शन यहाँ पे फिट बैठा है? Option number B is the right answer. Next आपका प्रश्न है, यहाँ पे रिपीटेड हो गया है। नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है यहाँ पे है काटना, पहनना, सिलाई करना, नापना, चौक से निशान लगाना। तो आपको पता है ये दर्जी की यहाँ पे बात बताई गई है। सबसे पहले क्या करता है दर्जी, किसी भी चीज़ को नापता है। किसी भी चीज़ को क्या करेगा, सबसे पहले नापा जाता है। उसके बाद जब उस चीज़ को नाप लिया जाता है तब उसको चौक से एक बार निशान लगाए जाते हैं कि कितना नापना है या कहाँ तक उसको काटना है। चौक से निशान लगाए जाते हैं, फिर उसको काटा जाता है।
वो जो कपड़ा है उसको काटा जाता है, फिर उसको सिलाई किया जाता है और जब सिलाई कंप्लीट हो जाती तभी उसको क्या किया जाता है, पहना जाता है। आपको पैटर्न खुद खुद यहाँ पे ढूँढने हैं, आपको ये भी सर्च करना है कि किस हिसाब से यहाँ पे आपको पैटर्न लगाना है। तो इसकी पोजीशन क्या, फर्स्ट नंबर पे हमारे पास है फोर्थ, सेकंड नंबर पे है आपको पता चल रहा है चौक से निशान लगाना मतलब कि फिफ्थ, तीसरे नंबर पे है काटना मतलब कि फर्स्ट नंबर, उसके बाद फोर्थ नंबर पे है सिलाई करना और फिफ्थ नंबर पे आएगा पहनना। Four five one three two, तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है? Option number A is the right answer, option A इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो है सबसे अच्छा क्वेश्चन है और जो जिन बच्चों ने भी साइंस यहाँ पे स्ट्रीम रखी है अपनी, उन सभी के ये जो है वो आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ कि परमाणु, पदार्थ, अणु और इलेक्ट्रॉन क्या-क्या इनको यहाँ पर बोला जाता है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। परमाणु को बोला जाता है एटम, एटम बोलते हैं। पदार्थ का मतलब होता है मैटर, जैसे सॉलिड, लिक्विड, गैस, ये पदार्थ हैं। इलेक्ट्रॉन तो आपको पता है इलेक्ट्रॉन, और अणु का मतलब होता है यहाँ पर मॉलिक्यूल, अणु का मतलब होता है मॉलिक्यूल। तो क्या पैटर्न बनेगा? सबसे पहले छोटी चीज आएगी, इलेक्ट्रॉन आएगा, सबसे पहली छोटी चीज इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन के बाद उससे थोड़ी सी बड़ी चीज क्या आती है, उसके बाद बड़ी चीज आती है परमाणु, उसके बाद आता है परमाणु, उसके बाद परमाणु से थोड़ी सी बड़ी चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा एटम को मिलाने पे बनता है मॉलिक्यूल, और मॉलिक्यूल के बाद मॉलिक्यूल को ज़्यादा अमाउंट में मिलाने पे बनता है हमारे पास मैटर। तो ये इसकी लास्ट पोजीशन रहेगी, कुछ इस टाइप का बनेगा इलेक्ट्रॉन, उसके बाद है परमाणु, अणु और पदार्थ। इसका मतलब है four one three two, four one three two, तो फोर वन थ्री टू आपका कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन ए आपका इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट जो है वो, वो भी आपका सबसे इजी है, आप सबको पता है कैसे हमारा क्लाइमेट जो है वो चेंज होता है। सबसे पहले जो है वो, अ, धूप खिलती है, सबसे पहले हर बार धूप होती है, उसके बाद वो बाष्प में चेंज होता है, उसके बाद बादल आते हैं, थर्ड नंबर पे आएंगे बादल, और बादल के बाद क्या हो जाती है, लास्ट में वर्षा हो जाती है। आप यहाँ से डायरेक्ट हिंट भी लगा सकते हैं कि बादल के बाद ही वर्षा होगी, इसका मतलब फोर्थ के बाद हर बार वन आएगा। तो यहाँ पे फोर वन, यहाँ पे फोर वन, यहाँ पर फोर वन, यहाँ पे वन फोर है इसलिए ऑप्शन बी तो हमारा किसी भी हाल में नहीं आ सकता। जब भी आपको कोई ऐसा क्वेश्चन आ, आ जाए, अगर आपको वो समझ में ना आ रहा हो तो आपको हर बार ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर चलना। सबसे पहले धूप आएगी, इसलिए सेकंड पोजीशन सबसे पहली, तो ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर रहेगा। जब भी आपको क्वेश्चन समझ में ना आए तो आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना चलना है। जैसे आपको ये पता है यहाँ पे दो वर्ड आपको बताए गए हैं, भ्रूण और प्रौढ़। भ्रूण तो ऑलमोस्ट सबको पता भी होता है, जो कि अभी बिल्कुल छोटा बच्चा है, इसका मतलब है कि वो अ, अभी सिर्फ पेट में ही है, उसको भ्रूण बोला जाता है, अभी उसका जन्म नहीं हुआ है। लेकिन प्रौढ़ का मतलब जो है कई बच्चों को यहाँ पे समझ नहीं है, तो आप इसको अभी स्किप कर सकते हैं इस फिफ्थ नंबर को, बाकियों को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे पता है कि सबसे पहले किसी की भी उम्र जो है वो आपको कैसे बताई जाएगी। सबसे पहले वो पेट में है, भ्रूण है, इसलिए थर्ड वाला जो है वो सबसे पहले आएगा। उसके बाद धीरे धीरे उसकी उम्र बढ़ेगी तो वो शिशु बन जाएगा, तो वो शिशु बन जाएगा। उसके बाद धीरे धीरे फिर से उम्र बढ़ेगी तो वो बच्चा बन जाएगा, फिफ्थ या सिक्स्थ क्लास का वो बच्चा बन जाएगा। उसके बाद किशोर अवस्था का मतलब होता है तेरह चौदह साल का या अठारह वर्ष से कम, तो उसके बाद वो किशोर अवस्था आ गया। अब लास्ट बचा प्रौढ़। प्रौढ़ का मतलब होता है जब उसकी एज बीस बाईस साल की हो जाती है, तो ये हमारा सबसे लास्ट पोजीशन पर रहेगा। तो हमारा पैटर्न क्या बनेगा, three one four two five, three one four two five कौन सा ऑप्शन है हमारा, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ये हमारा राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट वन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं घुटने के बल चलना, बैठना, दौड़ना, खड़े होना और चलना। यहाँ पे फिर से बताई गई है आपको एक सबसे इजी बात। सबसे पहले क्या होगा, जो भी छोटा बच्चा है वो घुटने के बल यहाँ पे चल चलेगा, घुटने के बल चलेगा। उसके बाद धीरे धीरे क्या करेगा, वो बैठना सीखेगा, धीरे धीरे वो बैठना सीखेगा। उसके बाद धीरे धीरे वो खड़ा होने सीखेगा। यहाँ पे बैठना इसलिए है क्योंकि जो भी स्टार्टिंग में छोटा सा बच्चा आप उसको देखेंगे वो डायरेक्ट खड़े नहीं होता, वो बैठ बैठ के चलता है, इसलिए वो बैठना भी उसको सीखना पड़ता है। ऐसा तो है नहीं कि वो जन्म के वक्त ही सीख के आया, उसको बैठना सबसे पहले आना चाहिए। धीरे धीरे वो बैठ बैठ के चलता है, घुटनों के बल चलना, फिर वो बैठ जाता है, फिर घुटनों के बल चलता है, बैठ जाता है। इसलिए सेकंड पोजीशन हमारी यहाँ पे मेन रहेगी। उसके बाद वो धीरे धीरे क्या करता है, खड़े होने स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद वो चलना शुरू करता है और जैसे वो अच्छे से चल जाएगा उसके बाद वो दौड़ना शुरू कर देता है। तो फॉर्मेशन क्या बनेगी, वन टू फोर फाइव और थ्री, वन टू फोर फाइव और थ्री।
तो कौन सा इसका आंसर रहेगा? इसका भी हमारा आंसर रहेगा option number C, one two four five three is the right answer. Next जो हमारा क्वेश्चन है ये हमारा सोलर सिस्टम पर आधारित है, आप इसका आंसर बता सकते हैं। बुध, बृहस्पति, शुक्र, मंगल और पृथ्वी, यहाँ पे आपको ये बताए गए हैं। सबसे पहले आपको पता है सबसे छोटा ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपट्यून, ये आपका पैटर्न बनता है। तो सबसे पहले आएगा बुध, उसके बाद आएगा हमारे पास शुक्र, उसके बाद आएगा पृथ्वी, उसके बाद आएगा मंगल, उसके बाद आएगा बृहस्पति। तो ये पैटर्न बनेगा five three one, five three one, five three one और फाइव थ्री फोर है, फाइव थ्री टू, ये तो दोनों बनेंगे नहीं। उसके बाद आएगा फोर और टू, तो फोर और टू कौन सा है हमारे पास? ऑप्शन नंबर सी। तो फिर से हमारा ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर रहेगा। अगर आप कंप्यूटर को यूज़ करते हैं तो आपको ये क्वेश्चन जो है वो आना चाहिए, टाइप करना, प्रिंट करना, ओपन करना, सेव करना और क्लोज करना। तो क्या आपका पैटर्न वहाँ पे रहता है वो चीज़ आप यहाँ पे बता सकते हैं। सबसे पहले आपको फाइल को क्या करना पड़ता है, ओपन करना पड़ता है। कोई भी काम करना है तो फाइल सबसे पहले ओपन करेंगे, उसके बाद आप वहाँ पे कुछ ना कुछ लिखेंगे, टाइप करेंगे। उसके बाद आपने जब उसको टाइप कर लिया तो हर बार आपको क्या करना होता है, सेव करना होता है, तभी वो आपकी फाइल क्या रहेगी, रिकॉर्ड में रहेगी। उसके बाद आपने उसको प्रिंट कर लिया, आप उसको प्रिंट कर लो, आपका काम सारा का सारा ख़त्म हो गया, तब आप क्या कर सकते हो, उस चीज़ को क्लोज कर सकते हो। तो ये आपका पैटर्न यहाँ पे बनेगा three one four two five, three one four, three one four, two और फाइव। तो इसका भी आपका जो ऑप्शन रहेगा वो option C is the right answer. Next one है खिड़की, नींव, फर्श, रोशनदान और छत। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले क्या चीज़ हमारे पास होती है? सबसे पहले नींव की बात की गई है। जब भी कोई घर बनाते हैं तो सबसे पहले नींव रखी जाती है, उसके बाद उसमें जो है वो फर्श डाला जाता है। आप सभी को पता है फर्श मतलब डाउन जो सरफेस होता है जहाँ पे टाइलें वगैरह बिछाई जाती हैं, फर्श डाला जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं तो रोशनदान वहाँ पे सॉरी खिड़की जो है वो रखी जाती है। ये आप सबको पता है, सबसे पहले नींव डाली जाएगी मकान की। फर्श आप ये न, ये ना समझें कि डायरेक्ट टाइलें डाल दी। फर्श का मतलब होता है कि जो भी हल्का सा रफ मटेरियल हम उसमें डालते हैं उसको भी फर्श बोला जाता है। उसके बाद किसी नए मकान में खिड़की रखी जाती है। उसके बाद खिड़की से ऊपर थोड़ा सा अगर स्पेस रखना है आपको, दरवाजे के ऊपर आपको पता है जो हमारा छोटा सा स्पेस रहता है उसको रोशनदान बोलते हैं। तो फोर्थ नंबर पे रोशनदान आएगा। जब ये सारी चीज़ें हो जाएंगी तब हमारी क्या पड़ेगी, छत पड़ेगी। तो ये पैटर्न हमारे पास बनेगा two three one, two three one four five. तो two three one four five कौन सा ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन बी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट हमारा फिर से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आप सबके लिए, लास्ट के ये क्वेश्चन आपके सामने चले हैं। यहाँ पे बोला गया है परोसना, सब्जी पैक करना, तैयार करना, स्टोर करना और काटना। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारे पास सब्जी होनी चाहिए, सबसे पहले सब्जी होनी चाहिए। उसके बाद क्या करेंगे, उस सब्जी को काटेंगे। उस सब्जी को क्या करेंगे, काट दिया हमने। उसके बाद उस सब्जी को बनाना है। फॉर एग्जांपल आपके पास आलू हैं तो आलू सब्जी हो जाएगी, उसको फिर काटेंगे सिक्स नंबर पे, फिर उसको तैयार करेंगे, फिर उसको ये जो फोर्थ नंबर है फिर इसको तैयार करेंगे। उसके बाद इसको हम क्या करेंगे, पैक करेंगे। ठीक है, इसको हम क्या करेंगे, पैक करेंगे, क्योंकि कहीं ले जाने की बात भी यहाँ पे बोली गई है। तो इसको हमने पैक कर दिया। पैक करने का मतलब होता है स्टोर करना, तो इसको स्टोर कर दिया। और उसके बाद कहीं पर भी आप इसको क्या कर सकते हैं, परोस सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे परोसना सबसे पहले कर देता तो आपको एक चीज़ पता है, जब भी किसी चीज़ को परोसा जाता है मतलब आपकी थाली में डाल दिया गया, तो आप उसको पैक या स्टोर नहीं कर सकते। आप, आप उस सब्जी को क्या कर गए, आप तो उसको खा गए। तो ऑप्शन जो हमारा, सॉरी ऑप्शन ही नंबर थ्री और फाइव जो है वो हमारा एज इट इज़ ही रह जाएगा, उसका यूज़ ही नहीं होगा। तो इसका जो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा वो two six four three five one, two six four three five one, option C इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट आप सभी को पता है ये हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर बताया गया है वर्ग, अष्टभुज, पंचभुज, त्रिभुज और षटभुज। सबसे पहले तीन भुजाओं की बात की जाती है तो उसको त्रिभुज बोला जाता है। जिसकी चार भुजाएं हैं उसको वर्ग या स्क्वायर हम बोलते हैं। जिसकी पांच भुजाएं हैं उसको पंचभुज बोलते हैं। उसके बाद षटभुज और अष्टभुज। तो आपको फर्स्ट के तीन पैटर्न तो पता चल गए, फोर वन और three, four one three, four one three और ये तो आएगा नहीं, थ्री फोर वन है, ये थ्री फोर टू है, तो ऑप्शन ए या बी, बी में से ही हमारा सही आंसर रहेगा। षटभुज का मतलब होता है छः भुजाएँ और अष्टभुज का मतलब होता है आठ भुजाएँ, इसलिए पांचवा जो है वो सबसे पहले आएगा, उसके बाद आएगा हमारे पास अष्टभुज। तो फोर, फाइव और टू, तो ऑप्शन ए हमारा इसका सही आंसर रहेगा। सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपके लिए है ये, भारत, बेंगलुरु, एशिया और कर्नाटक। आपको इसको यहाँ पे बनाना है कि क्या हमारा इसका आंसर यहाँ पे रहेगा, भारत, बेंगलुरु, एशिया और कर्नाटक। सबसे पहले आपको पता है कि आएगा एशिया, सबसे पहले एशिया आएगा, उसके अंदर क्या आएगा, उसके अंदर आएगा हमारा प्यारा भारत, मतलब कि हमारी एक कंट्री आ गई। सबसे पहले महाद्वीप आया था हमारे पास एशिया, उसके अंदर आ गई हमारे पास कंट्री, उसके बाद जो है वो हमारा आएगा राज्य, तो कर्नाटक जो है वो हमारा एक राज्य है, और कर्नाटक के अंदर आएगा उसका एक शहर जो कि है हमारे पास बेंगलुरु। तो बेंगलुरु जो है वो सबसे लास्ट नंबर पे यहाँ पर बनेगा। तो इसमें आपको पैटर्न नहीं बताया गया है, आप इसको असेंडिंग ऑर्डर में या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर दोनों में ही बता सकते हैं, लेकिन आपको डिपेंड करता है कि आपका ऑप्शन जो है वो असेंडिंग में है या फिर डिसेंडिंग में है। कोई एक ही पैटर्न आपको वहाँ पे आंसर की फॉर्मेशन में दिया होगा। लास्ट क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का। उसके बाद तीसरा टाइप जो है वो आपके पार्ट टू में रहेगा, जिसमें बेसिक पजल हम डिस्कस करेंगे। एशिया, गोवा, पणजी, भारत और विश्व, ये आपको बताया गया है। इसका जो आपको आंसर देना है वो आप इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग दोनों में दे सकते हैं। मैं इसको असेंडिंग ऑर्डर में यहाँ पे बनाता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं, विश्व यहाँ पे बनेगा, इसका मतलब है विश्व सबसे पहले आएगा, उस विश्व में आएगा फिर एशिया महाद्वीप जो है, उसके बाद हमारे पास आएगी कंट्री, तो ये थर्ड पोजीशन पे बनेगा। उसके बाद कंट्री के अंदर आएगा कोई एक स्टेट जो कि गोवा है, और गोवा के अंदर उसकी है राजधानी जो कि है पणजी। तो पोजीशन हमारी कुछ इस वे में बनी है। सबसे पहले नंबर पे आया है विश्व जो कि पाँचवें स्थान पे है, उस पे बाद आया है एशिया, उसके बाद आया है हमारे पास भारत, उसके बाद आया है हमारे पास गोवा, और लास्ट में आया है पणजी। तो ये हमारे पास यहाँ पे आंसर रहेगा five one four two three. तो ऐसा कोई भी हमारे पास ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, लेकिन ये हमने किया है बड़े से छोटे में, बड़ी संख्या से छोटे संख्या में, मतलब विश्व से फिर छोटी-छोटी चीज़ों में हम जाते जाएंगे। विश्व से एशिया में गए, एशिया से कंट्री में गए, कंट्री से छोटा राज्य है, फिर राज्य से छोटा उसकी राजधानी है, वैसे वैसे हम यहाँ पे गए हैं।
डिसेंडिंग ऑर्डर में गए हैं। अगर आपका ऑप्शन मैच नहीं कर रहा तो आप इसको एक बार असेंडिंग ऑर्डर में ट्राई कर लें। असेंडिंग ऑर्डर को आपको कैसे लिखना है, छोटे से बड़ा, तो आप इसको अपोजिट लिख दें। सबसे पहले आएगा थ्री, फिर टू, फोर, वन और फाइव। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे पूरा मैच कर रहा है। आई होप आपको ये सारा का सारा जो टॉपिक है ऑर्डर अरेंजमेंट का, जितने हमने यहाँ पे टाइप किए हैं, वो आपको कंप्लीट इजी वे में आपने uh, मैंने समझाने की ट्राई की है। आपको सारे के सारे टॉपिक यहाँ पे कवर हुए हैं। जो इसका लास्ट टाइप है वो आपके नेक्स्ट पार्ट में रहेगा, जिसमें हम बेसिक पजल के बारे में डिस्कस करेंगे। सो, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।